हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं allstudyeasily channel. आज हम पढ़ेंगे class 12th का biology का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन BOD तथा COD से आप क्या समझते हैं। यह आपका बोर्ड एग्जाम में हमेशा आता है, चाहे यूपी बोर्ड हो चाहे उत्तराखंड बोर्ड हो। तो चलिए सबसे पहले मैं परिभाषा लिखूंगी, फिर आपको समझाऊंगी।
तो चलिए अब हम इसे समझ लेते हैं। लिख लिया हमने। देखिए BOD तथा COD क्या है। देखिए BOD क्या है, ऑक्सीजन की वह मात्रा है। क्या है BOD? ऑक्सीजन की वह मात्रा है जो कि कार्बनिक पदार्थों को अपघटित करने के लिए एरोबिक जीवाणुओं द्वारा प्रयोग होती है। ठीक है ना बच्चों, क्या है ये? ऑक्सीजन की वह मात्रा है जो कार्बनिक पदार्थों को अपघटित, ठीक है, कार्बनिक पदार्थों को अपघटित करने के लिए एरोबिक जीवाणुओं द्वारा प्रयोग होती है। इतना क्लियर है। देखिए मैं पहले भी एक वीडियो इसकी अलग से बना चुकी हूँ कि BOD मैंने अलग बताया और COD अलग बताया। वो आपको वीडियो चाहिए तो वो आपको एंड स्क्रीन में मिल जाएगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। अगर आपको biology, फिजिक्स, केमिस्ट्री के और भी टॉपिक्स चाहिए तो आप एक बार प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा। मैंने नाइन से ट्वेल्थ क्लास की अलग अलग प्लेलिस्ट बना रखी है, आप वहाँ से देख लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए COD क्या है। ऑक्सीजन की वह मात्रा जो कि क्या है, ऑक्सीजन की वह मात्रा जो कि अनुपयोगी जल में कार्बनिक अकार्बनिक, क्या है, ऑक्सीजन की वह मात्रा जो कि अनुपयोगी जल में कार्बनिक अकार्बनिक पदार्थों के अपघटन के लिए आवश्यक है। किसके लिए है? अपघटन के लिए आवश्यक है, कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों के लिए। अब देखिए, अतः COD का मान सदैव BOD से अधिक होता है। क्या है ये जो COD है, COD का मान हमेशा BOD से अधिक होता है। तो ये था आपका BOD और COD. आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के लिए। बेल आइकन दबाएंगे तभी आपको नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आएंगे। थैंक यू। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।